Hello guys, welcome back to your YouTube channel the Smokey Explain. कैसे हो आप सभी? I hope सब अच्छे ही होंगे और अच्छे रहने भी चाहिए। आज हम मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की हाल ही में रिलीज हुई फेज फोर की twenty ninth movie Thor Love and Thunder को एक्सप्लेन करेंगे। ये मूवी मार्वल की एक्शन, एडवेंचर, कॉमेडी और रोमांस के जोन को फॉलो करती है। ये मूवी थोर रैग्नारोक के बाद की स्टोरी लाइन को फॉलो करती है। साथ ही इसमें एक कॉमिक वर्स के villain Gorr the God Butcher या गॉड्स को मारने वाले को इंट्रोड्यूस करवाया गया है। गाइस, हमारे चैनल पर मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की पहले की मूवी को सीक्वल वाइज एक्सप्लेन किया गया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। तो, तो बिना किसी देरी के स्टोरी लाइन पर आते हैं। मूवी के स्टार्टिंग में गोर को दिखाया जाता है, जो एक बेरन नाम के प्लेनेट पर उसकी बेटी के साथ आखिरी बचा हुआ होता है, क्योंकि उनका प्लेनेट पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, जहां पर रहने वाले बिना पानी और खाने के मर जाते हैं, जिनमें से बस गोर बच जाता है। गोर उसकी गॉड से प्रे करता है कि उसकी बेटी को बचा ले, चाहे उसकी जान ले ले, लेकिन ऐसा नहीं होता है और गोर की बेटी भूख प्यास के कारण मर जाती है। गोर अपनी बेटी को दफना देता है और उसके पास में ही रहता है। तभी उसको वहाँ पर एक आवाज़ आती है। गोर उस आवाज़ का पीछा करते हुए एक जगह पर पहुँच जाता है, जहाँ पर उसका प्लेनेट पहले सूखा और बिना पानी के था। वहाँ पर उसको एक बड़ा जंगल और पानी पीने को मिल जाता है। गोर को वहाँ एक स्वॉर्ड से चोट लग जाती है और उसके घाव उस स्वॉर्ड के कट से भर जाते हैं। गोर वहाँ रखे हुए फ्रूट्स को खाने लगता है। तो वो वहाँ देखता है कि रोशनी की देवता, जिसको गोर और उसके प्लेनेट वाले मानते थे, वो वहाँ पर रहते हैं। रोशनी का देवता राकू वहाँ उसको मारने आए नेक्रो स्वॉर्ड धारक को मार देता है। उनको देखकर गोर को लगता है कि वो मर चुका है और वो स्वर्ग में आ गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। गोर देवता को बोलता है कि उनको पूजने वालों में से बस वही एक बचा है, लेकिन रोशनी का देवता रापू गोर की आस्था का मजाक बनाता है और बोलता है कि तुम जैसे और भक्त आ जाएंगे। गोर अपने देवता से नाराज हो जाता है और उसके गले में से उनके लॉकेट को तोड़कर फेंक देता है। तब यहाँ पर राकू गोर को मारने लगता है। गोर को यहाँ वही आवाज़ वापस आती है जिसमें नेक्रो स्वॉर्ड उससे बात करती है और वो स्वॉर्ड गोर के हाथ में आ जाती है। तब गोर उस स्वॉर्ड से राकू को मार देता है और कसम खाता है कि वो सब देवताओं को मार देगा। देवता रापू बोलता है कि ये स्वॉर्ड से तुम शापित हो गए हो। तब गोर उस श्राप को वरदान समझता है। गोर अपने नेक्रो स्वॉर्ड के साथ सब देवताओं को मारने के लिए निकल जाता है, जहां अब उसे गोर the God butcher बोलते हैं, मतलब देवताओं को मारने वाला। यहीं से सीन में कोर्ग को दिखाया जाता है, जो थोर की स्टोरी बच्चों को सुना रहा होता है, जिसमें थोर को तूफान का देवता और ओडिनसन के नाम से जानते हैं। कोर्ग थोर के बचपन से लेकर बड़े तक की स्टोरी को बताता है, जिसमें किस तरह से थोर बच्चे से बड़ा होता है और उसकी लाइफ में कई लड़कियां आती हैं, जिसमें एक हंटर लेडी और एक वुल्फ लेडी रहती है, जिससे उसको प्यार हुआ। लेकिन थोर को असली प्यार जेन फोस्टर से हो जाता है और वो उसके साथ ही रहने का फैसला करता है और उसके साथ ही अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने की सोचता है।
लेकिन थेनोस के कारण थोर अर्थ को बचाने निकल जाता है और वो जेन फोस्टर से मिल नहीं पाता है, जिससे उनकी लव स्टोरी अधूरी रह जाती है। जहां थोर ने जिससे भी प्यार किया वो सब लोग मर गए, जहां उसके माँ पिता, उसका भाई और उसके दोस्त सब लोग मर जाते हैं। फिर थोर ने स्टॉर्म ब्रेकर से थेनोस को मार दिया और उसके बाद वो गैलेक्सी ऑफ the guardian के साथ मिलकर यूनिवर्स को बचाने लग गया। सबकी मदद करने के बाद भी थोर को शांति नहीं मिलती है। तब थोर शांति के लिए सब कुछ छोड़कर साधु बन जाता है और लड़ाई से संन्यास ले लेता है। साथ ही वो मेडिटेशन भी करता है। तब वापस थोर के पास गैलेक्सी ऑफ the guardians आते हैं और उससे मदद मांगते हैं कि उनको एक और जंग में उसकी ज़रूरत है। तब यहाँ पर थोर अपना स्टॉर्म ब्रेकर को निकालता है और उसको हैरी पॉटर की स्टाइल में झाड़ू बनाकर उड़ जाता है और उस जगह पर आ जाता है जहाँ पहले से ही गार्डियंस ऑफ the Galaxy के मेंबर दुश्मनों से लड़ रहे होते हैं। तब यहाँ पर वहाँ का राजा यकार थोर के पास में आता है और उन दुश्मनों से उसके और उसके देश को बचाने के लिए बोलता है, क्योंकि उनके गॉड को किसी ने मार दिया है और बस उनके पास यही एक मंदिर है जिससे उसे बचाना है। थोर यहाँ पर राजा को यकीन दिलाता है कि वो उनके मंदिर को बचा लेगा और यहाँ पर शुरू होता है एक तगड़ा फाइटिंग सीन, जहाँ पर थोर स्टॉर्म ब्रेकर से वहाँ पर सब दुश्मनों को मारता है, लेकिन फ्लो फ्लो में वो लड़ते हुए उनके मंदिर को भी तोड़ देता है। यहीं से सीन शिफ्ट करके अर्थ पर जेन फोस्टर को दिखाया जाता है, जिसका कैंसर बढ़ जाता है और वो एक तरीके से कमज़ोर हो जाती है। तब यहाँ पर जेन फोस्टर के असिस्टेंट डार्सी को भी दिखाते हैं, जो जेन के हालचाल पूछने वहाँ पर आती है और बोलती है कि तुम्हें स्टेज फोर का कैंसर है, जो कैंसर की लास्ट स्टेज है, इसलिए तुम अपनी लाइफ खुलकर जियो और अपने पुराने आशिक के साथ रहो। लेकिन जेन थोर से मिलने को मना कर देती है और वापस अपने कैंसर का इलाज ढूंढने के लिए डॉक्टर सेल्विक से पूछती है, जो बताते हैं कि उसके सारे रिजल्ट सेम आ रहे हैं, इसमें वो किसी भी तरह से उसकी मदद नहीं कर सकते हैं। जेन यहाँ पर म्योनिर से जुड़ी हुई बुक्स को पढ़ती है, जिसके अंदर म्योनिर की पावर से गुड हेल्थ और पावर सब मिलती है। यहीं से सीन में अर्थ पर बना हुआ न्यू एसगार्ड दिखाया जाता है, जो अब अपनी टेक्नोलॉजी से पूरे अर्थ को उनके टेक्नोलॉजी को देखने के लिए बुलाता है और इसके जरिए वो रेवेन्यू मिलता है, उससे वो एसगार्ड के लोगों पर ध्यान देता है। एसगार्ड की प्रेसिडेंट वल्क्यूरी बन जाती है और हर चीज़ का ध्यान रखती है और साथ ही वहाँ आने वाले टूरिस्ट को ओडिन, थोर और लोकी की वो कहानियाँ सुनाई जाती है, जहाँ जब थोर की बहन हेला ने थोर का हथौड़ा म्योनिर तोड़ दिया था। यहाँ पर सब टूरिस्ट को थोर का टूटा हुआ हथौड़ा म्योनिर दिखाया जाता है, जो एक पैक्ड मिरर बॉक्स के अंदर रखा होता है और उसके पास में जेन फोस्टर भी आती है और म्योनिर में कुछ पावर्स आने लगती है। यहीं से सीन में थोर को दिखाया जाता है, जिसके पास में राजा यकार आता है। लिटरली यहाँ पर एक फनी डायलॉग होता है, जहाँ यकार थोर को बर्बादी का देवता बोलता है, क्योंकि थोर ने उनके राज्य के साथ उनके पवित्र मंदिर को भी तोड़ दिया है और उसको दुश्मनों से बचाने के लिए शुक्रिया करता है। राजा यकार यहाँ थोर को गिफ्ट में दो बड़े बकरे देता है, जो बहुत जोर जोर से चिल्लाते हैं थोर उन बकरों को पीटर क्विल के शिप के ऊपर ले आता है, जहां वो लोग ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। यहाँ पर नेबुला बकरों से परेशान होकर उनको मारने लगती है। पीटर यहाँ अपने अगले मिशन को देखता है, जिसमें उनको पता लगता है कि अलग अलग जगह के देवताओं को कोई देव हत्यारा मार रहा है और साथ में उनके राज्य को भी खत्म कर रहा है। तभी उनमें से एक मैसेज थोर की एक दोस्त सिफ का होता है, जो उसकी मदद के लिए थोर को बुलाती है। तब यहाँ थोर उस जगह पर अकेले जाने का फैसला करता है और गार्डियंस को दूसरी जगह पर लोगों की मदद करने के लिए बोलता है। पीटर क्विल थोर से बात करता है और उसको प्यार के बारे में समझाता है। तब थोर पीटर को बोलता है कि उसने जिससे भी प्यार किया है या तो वो मर गए या एक चिट्ठी लिखकर छोड़ गए, इसलिए थोर गार्डियंस को भी अलविदा करता है और गार्डियंस वहां से चले जाते हैं। और अब थोर अपने स्टॉर्मब्रेकर से अपने गॉड के लुक में आ जाता है, जो पहले से अलग होता है, और स्टॉर्मब्रेकर जो एक तरह से बाइफ्रॉस्ट बेस का काम करता है, उससे वो अपने दोस्त सिफ के पास में पहुंच जाता है, जहाँ के देवता को देव हत्यारा या गॉड ऑफ बुचर मार देता है और वहाँ पर सब लोगों को भी मार दिया जाता है। थोर की दोस्त सिर्फ यहाँ पर उसको बोलती है कि अब वो देव हत्यारा एसगार्ड के देवता को मारने के लिए जा रहा है। यहीं से सीन में अर्थ में Gorr the god of butcher को दिखाया जाता है, जिसके हाथ में वो नेक्रोस्वर्ड होती है और वो एसगार्ड में अपनी पावर से तबाही करने लगता है। तब वोल्करी आकर सबको बचाती है और उसी टाइम थोर भी वहां पर आ जाता है और गोर के पिलाए हुए क्रीचर से लड़ता है। तब थोर यहाँ उसका म्योनिर को देखता है जो सब क्रीचर्स को मार रहा होता है। थोर म्योनिर को अपने पास में बुलाता है, लेकिन म्योनिर थोर के हाथ में ना आता है और यहीं एक और सुपर हीरो या देवता को दिखाते हैं जो फीमेल थोर रहती है। ये जेन फोस्टर ही रहती है, लेकिन थोर को इस बात का पता नहीं होता है। तब थोर उसको अपना मास्क हटाने के लिए बोलता है। तब थोर को पता लगता है कि वो जेन फोस्टर है। यहीं से सीन में पास्ट में कोर्क की आवाज़ में स्टोरी को दिखाते हैं, जहां थोर और जेन फोस्टर साथ में थे। तब थोर अपने हथौड़े म्योनिर से बोलता है कि तुम्हें हमेशा जेन का ध्यान रखना होगा। जहां थोर और जेन अब अलग अलग हो जाते हैं और उसके बाद से कभी मिल नहीं पाते हैं। सीन में प्रेजेंट में दिखाया जाता है जहां पर थोर और जेन मिलकर क्रीचर से लड़ते हैं। तब यहाँ पर गोर भी आ जाता है और थोर से लड़ता है। गोर नेक्रोसोर से थोर को एक तगड़ी टक्कर देता है और गोर थोर को गिरा देता है और वो थोर के स्टॉर्मब्रेकर को लेने लगता है। तब थोर गोर को रोक देता है, जहां अब गोर के सामने अब माइटी थोर, थोर और वल्क्यूरी आ जाते हैं, जिनको देखकर गोर वहां से गायब हो जाता है। थोर को लगता है कि गोर वहां से भाग गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। गोर एसगार्ड के सब बच्चों को पकड़ लेता है और उनको अपने साथ में ले जाता है। थोर और जेन यहाँ पर मिलते हैं, जहाँ जेन बोलती है कि हमें कितने साल हो गए हैं मिले हुए, तीन या चार साल। तब यहाँ थोर बोलता है कि आठ साल सात महीने और सोलह दिन, और वो अपने कुछ पुरानी बातें करते हैं। वोल्कुरी यहाँ पर गायब हुए बच्चों की लिस्ट बनाती है, जहाँ पर एक फनी सीन आता है जिसमें थोर अपने म्योनिर को अपने पास में बुलाता है, लेकिन म्योनिर थोर के पास में नहीं आता है और हवा में उड़ते हुए स्टॉर्मब्रेकर थोर के पास में आ जाता है।
और यहाँ पर एसगार्ड वासियों को थोर यकीन दिलाता है कि वो उनके बच्चों को वापस लेकर आएगा। और थोर यहाँ पर अपने स्टॉर्म ब्रेकर से वहाँ से उड़ जाता है और फिर से एसगार्ड के एक मॉन्यूमेंट को तोड़ देता है। थोर वल्करी और जेन फोस्टर के साथ मिलकर गोर को ढूंढने के लिए एक प्लान बनाते हैं, जहां थोर बताता है कि गोर के पास नेक्रोसोर्ड है जिसमें गॉड्स को ख़त्म करने की पावर है और वो स्वॉर्ड उसको धारण करने वाले की बुद्धि को भ्रष्ट कर देती है, इसलिए गोर नेक्रोसोर्ड के वश में है। तभी यहाँ पर हेमडल का बेटा एस्ट्रिन उसके पिता की विरासत में मिली शक्तियों से थोर को दिखता है और उनकी मदद करने के लिए बोलता है। तब यहाँ थोर उसे उनके पास में ले जाने के लिए बोलता है, जहाँ एस्ट्रिन बोलता है कि उसको आंखों का जादू नहीं आता है, इसलिए थोर एस्टर को अपनी पावर पर विश्वास दिलाता है और वो थोर को अपने पास में ले आता है, जहाँ पर सारे बच्चे रहते हैं। थोर सब बच्चों को बोलता है कि वो उनको बचाने वापस आएगा अपनी टीम के साथ में, और थोर वापस वहाँ से आ जाता है। थोर बताता है कि गोर बच्चों को अंधेरी की दुनिया में लेकर जा रहा है, जहाँ पर गोर की पावर सबसे ज़्यादा होगी, इसलिए हमें गोर से लड़ने के लिए और पावर की ज़रूरत है और एक अच्छी टीम की भी। इसलिए यहाँ पर थोर दूसरे देवताओं की हेल्प लेने के लिए बोलता है, जिसमें हरक्यूलिस और देवों के देव ज्यूस भी होंगे। थोर देवों के पास जाने के लिए अपने स्टॉर्मब्रेकर को एक नाव के ऊपर लगाता है जो एक शिप की तरह काम करता है, और उसके ऊपर थोर, जेन फोस्टर, वल्करी और कोर्क आ जाते हैं और यहाँ पर वो दोनों बकरे थोर की उस नाव को खींचते हैं। थोर अपनी टीम के साथ में देवों के महल में पहुंच जाता है। थोर यहाँ पर बताता है कि सब देवी देवता यहाँ पर आकर मिलते हैं। तभी यहाँ पर ज्यूस की एंट्री होती है, जहाँ ज्यूस के सामने थोर आता है और गोर के बारे में सब देवताओं को बताता है कि गोर के पास में नेक्रोसोर्ड है जिससे वो सभी देवताओं को मार रहा है, हमें उसको रोकना होगा। लेकिन ज्यूस थोर की इन बातों को नहीं मानता है और उसके साथ जाने को मना कर देता है। तब ज्यूस को पता लग जाता है कि थोर एसगार्ड ओडिन सन है और वो थोर को पकड़ लेता है। और यहाँ पर वही फनी सीन आता है जिसमें थोर के कपड़े उतार देते हैं। यहाँ पर थोर कुछ नहीं कर पाता है। थोर सब देवताओं को बताता है कि गोर इंटरनिटी में जा सकता है। वोल्करी जेन को बताती है कि इंटरनिटी वो जगह है जो पूरे यूनिवर्स के सेंटर में है, जो सबसे पहले वहाँ पर पहुँचेगा वो कुछ भी मुराद मांग सकता है और वो पूरी होगी, और गोर वहाँ पर जाकर सब देवताओं का मिरास मांग सकता है। ज्यूस बोलता है कि वहाँ तक पहुँचना मुश्किल है। तब थोर गोर से लड़ने के लिए ज्यूस का पावरफुल हथियार थंडरबोल्ट मांगता है, लेकिन ज्यूस देने को मना कर देता है। और यहाँ पर देवताओं और थोर की फाइट होती है, जिसमें ज्यूस थोर के ऊपर थंडरबोल्ट से वार करता है, लेकिन यहाँ पर कोर्क सामने आ जाता है और वो टूट के बिखर जाता है। तब थोर उस थंडरबोल्ट को पकड़कर ज्यूस पर ही छोड़ देता है, जिससे ज्यूस वहाँ पर गिर जाता है और थोर उस थंडरबोल्ट को लेकर अपने दोस्तों के साथ वहाँ से भाग जाता है। रास्ते में थोर ज्यूस के थंडरबोल्ट की तारीफ करता है, जिसको सुनकर थोर का स्टॉर्मब्रेकर हिलने लगता है और थोर उस थंडरबोल्ट को वोल्करी को दे देता है और अपने थंडरस्टॉर्म के पास में आ जाता है। थोर के पास में जेन फोस्टर आती है, जहां पर थोर उसे यूनिवर्स की डॉल्फिन दिखाता है और जेन फोस्टर को अपने प्यार का इजहार करता है।
साथ ही थोर को यहाँ पर यह भी पता लगता है कि जेन फोस्टर को कैंसर है। थोर और उसके साथी अब गोर के उस अंधेरे के प्लेनेट पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर सब ब्लैक एंड वाइट हो जाता है। थोर और जेन बच्चों को ढूंढते हैं और एक जगह पर आ जाते हैं जहां पर जेन गोर के एक प्लान को देखती है जिसमें थोर के स्टॉर्म ब्रेकर से गोर इंटरनेटी का दरवाज़ा खोल सकता है। जेन को पता लग जाता है कि वो एक जाल में फंस गए हैं। तब जेन थोर के स्टॉर्म ब्रेकर को वहां से बाहर फेंक देती है और थोर को बताती है कि गोर इसके जरिए इंटरनेटी का दरवाज़ा खोलना चाहता है। गोर के अंधेरों के प्लेनेट पर गोर की पावर सबसे ज़्यादा रहती है, जहां पर गोर थोर, जेन और वल्क्यूरी को पकड़ लेता है, लेकिन थोर वहां पर कुछ नहीं कर पाता है। और तब गोर थोर से उसका हथौड़ा मंगवाता है, लेकिन थोर उसके स्ट्रॉन्ग बेकर को नहीं बुलाता है और यहाँ पर गोर जेन को तकलीफ देने लगता है, जहाँ पर थोर को अपना स्ट्रॉन्ग बेकर बुलाना पड़ जाता है और वो एक झटके में गोर के प्लेनेट को तोड़ देता है। और अब यहाँ पर एक तगड़ा फाइटिंग सीन चलता है जहाँ गोर और थोर की फाइट होती है, जिसमें जेन और वल्क्यूरी गोर के अंधेरों के राक्षसों से लड़ती है। वल्क्यूरी गोर के ऊपर थंडरबोल्ट से हमला कर देती है, जहां पर गोर चालाकी से वल्क्यूरी को उसी थंडरबोल्ट से घायल कर देता है और जेन वल्क्यूरी को उस जगह से दूर लेकर आ जाती है, जहां पर अब थोर अपने स्टॉर्म ब्रेकर से वापस घर पर जाने लगता है। लेकिन गोर थोर के स्टॉर्म ब्रेकर को छीन लेता है और थोर के साथ जेन और वल्क्यूरी अर्थ पर आ जाते हैं, जहां पर जेन और ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है और साथ में वल्क्यूरी भी घायल हो जाती है। थोर अब गोर को रोकने के लिए वापस जाने के लिए जेन के पास में आता है, जहां वो जेन को म्योनिर उठाने के लिए मना कर देता है, क्योंकि इस बार अगर उसने म्योनिर को उठाया तो वो नहीं बचेगी। Thor Thunderbolt का यूज करके अब गोर के पास उसके प्लेनेट पर जाता है। यहाँ पर गोर इंटरनेटी तक पहुंच जाता है और स्टॉर्म ब्रेकर से इंटरनेटी का दरवाज़ा खोलता है। साथ ही यहाँ पर थोर भी आ जाता है। थोर बच्चों को बचा लेता है और गोर से लड़ने के लिए उनको अपनी थंडर पावर देता है और थोर के साथ अब बच्चे भी गोर के अंधेरों के शैतान से लड़ते हैं। थोर गोर से लड़ता है लेकिन उसके पावर के सामने ज़्यादा देर टिक नहीं पाता है और गोर थोर को मारने लगता है। तभी यहाँ पर जेन आ जाती है और म्योनिर से गोर से लड़ती है, जहाँ वो खुद को माइटी थोर नाम से बुलाती है। थोर अपने स्टॉर्म ब्रेकर को उस जगह से निकालता है, लेकिन स्टॉर्म ब्रेकर इंटरनेटी का रास्ता खोल देता है और अपने स्टॉर्म ब्रेकर को एस्टन को दे देता है, जिससे वो सारे बच्चों को बाईफोर्स के जरिए अर्थ पर ले आता है। और यहाँ पर अब थोर और माइटी थोर गोर से लड़ते हैं, जहाँ पर थोर और जेन गोर की नेक्रोसोर्ड को तोड़ देते हैं, लेकिन नेक्रोसोर्ड टूटने के बाद वो वापस बनने लगती है, जहाँ पर माइटी थोर अपनी पूरी पावर से उसके गोर की नेक्रोसोर्ड को तबाह कर देती है और इसके साथ ही वो मरने लगती है। गोर इंटरनेट के दरवाजे के अंदर आ जाता है और वहाँ जाकर अपनी मुराद मांगता है। तभी यहाँ पर थोर गोर को समझाता है और बोलता है किसी का बुरा करने से कुछ नहीं होता है, हमेशा अपना प्यार का साथ दो। तब थोर गोर को ना रोककर जेन फोस्टर के पास में जाता है और उससे आखिरी बार मिलता है।
तब यहाँ पर गोर अपनी बेटी को याद करता है और वहाँ पर देवों के मरने की जगह अपनी बेटी को जिंदा कर देता है। गोर यहाँ पर मर जाता है। साथ ही यहाँ पर जेन भी कैंसर की वजह से मर जाती है और थोर उसको आखिरी बार अलविदा कहता है। यहीं से सीन में वापस कोर्ग की आवाज़ में स्टोरी बताई जाती है, जहां माइटी थोर या जेन फोस्टर ने यूनिवर्स को बचाने के लिए अपना बलिदान दे दिया और एसगार्ड वापस बस गया। और यहाँ थोर के पास एक जीने की नई वजह मिल गई, जहाँ थोर के साथ गोर की बेटी रहने लगती है और साथ ही थोर गोर की बेटी लव के साथ वापस अपने दुश्मनों को ख़त्म करने लग जाता है, जहाँ पर थोर म्योनिर का यूज़ करता है और लव थंडर स्टॉर्म का। और यहीं पर मूवी का एंड होता है। सो गाइस, आपको ये मूवी कैसी लगी लाइक और कमेंट करके बताएं। हो सके तो ये वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। हमारे चैनल पर आगे भी ऐसी मूवी का एक्सप्लेनेशन लाया जाएगा। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें and don't forget to press bell icon. Thank you.